नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू सक्स ड्रिफ्ट जीवन में हर वेक्ती अपने गोल का डिसीजन तो कर लेता है लेकिन उस गोल तक वही जाता है जो किसी भी परिस्तिती में अपने फोकस को बनाए रखता है सफल लोग अपनी सफलता के लिए केवल अपने आइडिया पर ही काम नहीं करते हैं बलकि वो उसका आकलन भी करते हैं बिजनस टाइकून और कोटक महिंद्रा बैंक के फाउंडर उदय कोटक भी एक ऐसा ही नाम है जो लच्छे पर फोकस करते हुए आगे बढ़े हैं और आज हम इनी की सकसी स्टोरी के बाड़े में जानेंगे उदय कोटक का जन 15 मार्च 1969 में मुंबई के गुजराती मीडल क्लास फैमली में हुआ उनके परिवार में टोटल 60 फैमली मेंबर थे जो के एक बड़े घर में एक ही छत के नीचे रहते थे उनके पिता पार्टीशन के बाद कराची से इंडिया आये थे उनकी फैमली का कॉटन ट्रेडिंग का बिजनस था उदय ने सिंडेहम कॉलेज से बैसलर डिग्री प्राप्त की उनने क्रिकेट खेलने और सितार बजाने का बहुत सौक था लेकिन 1989 में एक दिन जब उदय क्रिकेट खेल रहे थे तो बॉल सिर पर आकर लग गई और वो मैदान पर ही ब्योस हो गये डॉक्टर ने कहा कि ब्रेन हैम्रेज हुआ है और तुरंत ऑप्रेशन करना पड़ेगा और एक साल तक उनकी पढ़ाई पर ब्रेक लग गया लेकिन दुनिया को हडाने का जज़बा रखने वाला कहां हारता है और साल भर बात जब उन्होंने परिच्छा दी तो बॉम्बी उनिवर्सिटी में टॉपर रहे हैं फिर जमनलाल बजाज कॉलिज से मास्टर और बिजनस एडिमिस्ट्रेशन यानि की एम्बीय की डिग्री प्राप्त की मुंबई के फोर्ड इलाके में नवसारी बिल्डिंग में इनके परिवार का उस्तैनी ओफिस था क्योंकि हर फैसले के लिए इतने बड़े परिवार में हर एक आदमी की हामीब की जरूरत परती है फिर पिता ने पूछा कि आखिर तुम क्या करना चाहते हो तब उदय ने कहा कि वो फाइनेंसिल कंसल्टेंसी करना चाहते हैं और उसके बाद उसी ओफिस में 300 स्क्वाइर फिट की जगह दे दी गई तो उदय ने वहां से अपनी कमपनी कोटक कैपिल मैनेजमेंट फाइनेंसल लिम्टेट की सुरुवात की सुरुवाती दिनों में ये कमपनी बिल डिसकाउंटिंग का काम करती थी तब ही उनकी मुलाकात टाटा की कमपनी नेलको का फाइनेंस देखने वाले एक व्यक्ति से हुई नेलको बजार से तब पैसा ले रही थी और सौभाग्य से उदय की कमपनी को ये डील मिल गई तब उदय ने नेलको को पैसा दिया 1980 में कई विदेशी बैंकों ने भारत में ओफिस खोले जिसे की उदय को फाइनेंस जुटाने के और अफसर मिल गये साल 1985 को वे ही अपना भागय का दरवाजा खुलने जैसा मानते हैं क्यूकि इसी साल उनकी मुलाकात पलवी से हुई जो की इनकी जिवन साथी बनी और इसी साल आनंद महिंदरा से भी मुलाकात हुई जिनको इन्होंने अपनी फाइनेंसल कमपनी में इन्वेस्ट करने के लिए कन्विंस कर लिया और उसके बाद उदय ने अपनी कमपनी का नाम बदल कर कोटक महिंदरा फाइनेंसल लिम्टेड कर दिया इसके बाद कभी भी इन्होंने पीछे मुरकर नहीं देखा और काम्याबी की बुलंदियों को हासिल किया अगले कुछ वर्सों में इन्होंने अपनी बिजनस को फाइनेंसल सर्विस के अलग-अलग छेतरों में डाइवर्सिफाई किया जैसे की स्टॉक ब्रोकिंग, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, कार फाइनेंस, लाइफ इन्सॉरेंस और मुच्वल फंट और 22 मार्च 2003 को कोटक महिंदरा फाइनेंस लिम्टेड भारती रिजर बैंक से बैंकिंग लाइसेंस प्राप्त करने वाली भारत के कॉर्परेट इतिहास की पहली कंपनी बन गई फरवरी 2021 तक कोटक महिंदरा बैंक भारत में प्राइवेट सेक्टर का तीसरा सबसे बड़ा बैंक है जिसमें 1600 ब्रांचेज और 2500 से भी ज़्यादा ATM सामिल है जुन 2014 में उदय कोटक को EY World Entrepreneur of Year से समानित किया गया और 2016 में US4 मैगजिन में Financial World में सबसे ताकतवर लोगों में सामिल होने वाले सबसे पहले भारतिये फाइनिसर थे और India Today मैगजिन की ने उदय कोटक को 2017 में 50 सबसे 37 साली लोगों में से आठवे स्थान पर रखा तो देखा दोस्तों कैसे उदय कोटक ने अपने बिजनस के एक छोटी सुरुआत कर आज इतने बड़े मुकाम को हासिल किया इसलिए आप भी छोटी सुरुआत करिए लेकिन उसे बड़ा करने में लग जाएए जिससे कि आप भी एक दिन बड़ी सफलता प्राप्त करेंगे और अगर आप ये वीडियो फेस्बूक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो हमारे पेज सक्सेस ट्रिफ्ट को फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा और फाइनिली थैंक्स पर वाचिए